हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर से एक राजस्थानी रेसिपी लेकर आई हूँ दोस्तों। ये राजस्थान की बहुत फ़ेमस सेब और टमाटर की सब्ज़ी है। दोस्तों, ये बेसन के सेब हैं जो घर में नमकीन के लिए यूज़ किए जाते हैं। आप इसमें अपनी पसंद के अनुसार किसी भी फ्लेवर के सेब ले सकते हैं। मैंने जो है दोस्तों, वो हींग के सेब लिए हैं बेसन वाले। आइए बताती हूँ मैं इसको कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने एक टमाटर लिया है, जिसे मैंने मीडियम साइज़ में काट लिया है। एक कटोरी में दोस्तों सेब है, जितने टमाटर थे उतना ही सेब है और दो मीडियम साइज़ की प्याज है, जिन्हें भी मैंने नॉर्मल साइज़ में कट कर लिया है। दोस्तों, इसके लिए अब हमें एक चम्मच अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट चाहिए। आ, दो टमाटर दोस्तों कटे हुए हैं, दो टमाटर का प्यूरी बना हुआ है, एक कटोरी सेब है और अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट है। इन मसालों से दोस्तों हमारी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। मैं जैसे बताती हूँ आप वैसे बनाइए, आपकी पूरी राजस्थानी स्टाइल की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है। दोस्तों इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है तभी इसका फ्लेवर अच्छे से आता है। ज़ीरा और थोड़ी सी राई और आधा पिंच हल्दी, हींग डाल दी है। हींग डालने के बाद में दोस्तों इसकी खुशबू आ गई, जीरा चटकने लगा। उसके बाद हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अगर आपको दोस्तों पसंद है तो आप इसमें लहसुन भी छोटा छोटा कट करके डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ प्याज में बनाया है, इस तरह अपनी प्याज डाल दी है। प्याज को अच्छे से मीडियम फ्लेम पर लगभग दो मिनट के लिए सौटे किया है। प्याज ने जैसे ही अपना कलर चेंज कर दिया, अब इसमें हम अपने मसाले डालेंगे। दोस्तों मसाले पहले नहीं डाले हैं, नहीं तो मसाले कभी कभी जल भी जाते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है और एक चम्मच इसमें घर का बना हुआ दोस्तों गरम मसाला है। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, ये मेरा घर का बना हुआ है। आप इसे मेरी प्लेलिस्ट में गरम मसाला प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। बहुत स्वादिष्ट गरम मसाला है दोस्तों। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और मसाला मिक्स होने के बाद में इसमें अपने मैंने कटे हुए टमाटर डाल दिए। कटे हुए टमाटर डालने के बाद में जब दोस्तों कटे हुए टमाटर नरम पड़ जाते हैं, मीडियम फ्लेम पर लगभग तीन मिनट लगेगा। इसे हम अच्छे से चलाकर भून लेंगे। टमाटर नरम पड़ने के बाद में इसमें अपनी टमाटो की प्यूरी डाल देंगे। दोस्तों दो टमाटो की प्यूरी थी। टमाटर गलने के बाद प्यूरी इसलिए डाली है दोस्तों, कभी-कभी हमारे टमाटर गल नहीं पाते। जब हमारा मसाला अच्छे से भुन गया पाँच मिनट के बाद में मैंने इसमें अपने सेब डाल दिए। दोस्तों सेब डालने के बाद में गैस जो है सिम पर कर दी और इसे एक मिनट तक चलाया है। और चौथाई गिलास उससे थोड़ा सा पानी अगर आपको आवश्यकता है तो डाल दीजिए, ज़्यादा मत चलाइए वरना सेब जो है मेल्ट हो जाते हैं। गैस बंद करके हरा धनिया इसमें डाल दिया। दोस्तों हमारी टमाटर सेब की सब्ज़ी बनके तैयार है। गरम मसाले से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। घर का बना हुआ गरम मसाला है तो हमें पता है इसमें क्या-क्या डालना है। अपनी सब्जी को एंजॉय कीजिए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.